यातायात विभाग के पुलीस इंस्पेक्टर द्वारा एक वकील की पिटाई की चौकानी वाली घटना बुद्वार को नाकपुर शहर में सामने आई है प्रारंबिक जानकारी मिली है कि मारपिट गलत साइड में जाने के आरोप में की गई है इस घटना से वकिल संग में भारी रोश है बिली जानकारी के अनुसार जिला अदलत के वकील तहसीन रजाक बुद्वार की दो पर अपने दुपया वहान से जिला अदलत से संभागिया एक तक कारियाले की और गलत दिशा में जा रहे थे पुलीस निरिक्षक एडगेवार ने रजाक को रोका और पुछा की वह गलत दिशा में क्यों जा रहे है इस पर रजाक ने कहा कि वे हमेशा ही इसी दिशा से जाते है ये सुनते ही पुलीस ने कहा आप जिमेदार हो यह कह कर खाकी का रोग दिखा कर धका मार कर थपड जर दि किया है पुलिस कमिशनर से और डिसी पी साब से बात करने के बाद में हम लोगों ने उनको बताया कि किस तरीके से अन्याय तैसीन हमारे एक युवा वकील तैसीन मिर्जा के तैसीन गुलाम मौमत के साथ में हुआ है पुलिस ने भी उस चीश को मानने करते वे ये कबूल कि कि ये ये वह वकील के साथ में गलत हुआ है अन्याय हुआ है करके पुलिस भी उसमें एफ़ाय रजिस्टर कर रही है जो पी ए येड़के साब है उनके अगेंस में और टू नाइंटी फूर पास्तो छे और अधर कलम भी लगा रहे हैं साथ में पुलिस कमिशनर ने हमको य जालू करेंगे डिपार्टमेंट इनकोरिय और आज के आज ये उसको वह पत से वहां पर ट्रांसफर करेंगे दूसरी जगह पे उसको भेजा जाएगा तो रॉंग साइट पर आना उसके लिए मोटर विकल एक्ट में एक फाइन का प्रवादान है तो वह फाइन उस समय भी वह वकिल हमारा भरने को तैयार था वह आज भी जो फाइन है वह फाइन भरने को वह तैयार है वह ऐसा सीरियस क्राइम नहीं था कि जिसके लिए इत्ता वकिल के साथ हुआ है तोड़ी चूक ववकिल से भी ति इसका भुकता नो करने को तैयार जबी भी था अबीं भी है वो वकिल के अबेंद्ट में भी उन्हाद है नहीं उस वकिल ने कुछ ऐसा कारे ही नहीं किया कि जो उसके खिलाफ में कोई गुना बनता है तो कोई ही कु हैं तो सब्सक्राइग के लिए जो प्रक्रिया होती है वो डेपार्टमेंक इंक्वाईरी आज उसका अगिंस्पर कमिश्टर साब ने बुला है कि चालो जाएंगी और फिलाल को ट्रांस्वर भी किया गया है तो तो हम लोग पुलिस की कारवाई से संतुष्ट हैं, और हम लोगों निर्ने लिया था कि अगर नयाए नहीं मिलता है तो हम कल कोड़ बन करेंगे, तो हम लोग अभी फिलाल स्ताकित करते है वह कोड़ बन करने का जो हमारा. येडगे जी ने हाथ उखा है येडगे जी ने कॉलर पकड़ा है जो की चलती गाड़ी में कॉलर पकड़ना बोले तो उसकी जान को भी धोका हो सकता था और कानूनी तोर पे ये इस तरीके का चलते गाड़ी में गला पकड़ना, कॉलर पकड़ना ये गैर कानूनी है और ये पुलिस जो खुद कानून के रखवाले है तो ये गलत कारे किया है उसमें तो जो कारवाई हो रही है और सही कारवाई उसके किलाफ में हो नहीं है। जब मैं गाड़ी ओन करके शुरू जाने कोई के कुशिश किया तो उसने मेरी गाड़ी रोखे और रोकने के बाद मेरी कॉल पकड़ के मुझे वहाप पे गिराया उनने और गिराने के बाद जो है में साथ मिस भी किया उसमें गलत अलफास का गलत लेंग्विच का भी स्तेमा कि यहां आने के बाद में स्थिती विपरित हो गई उनका यह बुलना पड़ा था कि अगर हम एफायर करेंगे तो आपके उपर भी हम 353 दाखल करेंगे सभी वकीलों सभी वकीलों के उपर में हां तो हम हमारा वही प्रशन था उसमें 353 जैसा सा क्या कंड़क्ट होगा तो क कि आप 353 प्रियादी के उपर में लगांगे करके तो इस विशे के उपर में इस कंडिशन के उपर में उन्होंने लिया था कि हम पी 353 लगाएंगे हम इन अमने हमारा शिरी पी बुलना पड़ा आकरे हमारे वरिष्ट लोग हां पर आए उनका यह आखरी में बुलना तक नहीं हुआ है मेडिकल के खुद जा रहा हूं मैंने मेडिकल के लिए को भोला है अब तक मेरा चार घंटे ओगे अरौड अबे तक मेडिकल नहीं हुआ मुझे खुद बोला है तो मैं अभी आज यह वाला जो हुआ है यह सिर इस कंडिशन पर हुआ है कि हम काउंटर 303 का एफ आयर करेंगे इस आपको रिपोर्ट आई है डिसी पी साब को कहा से रिपोर्ट आई है मुझे नहीं पता पर डिसी पी साब ने कहा है कि अगर आप कंप्लेंट देते है तो आपके उपर भी जो है 303.5 IPC लग सकती है आप पे नहीं बाकी लोग जहां पर जो मौजूज थे 50 अडोकेट उन पे भी हम लोग एक्शन लेंगे ऐसा मुझे वहां से इंफॉर्मेशन मिली है जी हां सर्विस रिवालवर उनके पास था नहीं उन्हें उसको लेका कि निकाला नहीं उन्हें का प्रियोग किया था साती साथ उन्हें कहा था कि मैं कोट को भी देख लूँगा और वकीलों को भी देख लूँगा इंडरेक्ली उन्हें जो है जज वर्ड यूस किया था पर दायर करने को बात चल रही है उसमें कहीं कहीं ऐसा लग रहा है कि पुलिस आपको कहीं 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 दबाने कोशिश कर लिए इस मैंटर को गुम्राह करने कोशिश की जारी अगर ऐसा कोई कंड़क्त तो हम लोग तयार है हमारे सब वरिस्ट लोगों ने हमापर बात कि आइसा कोई कंड़क्त हुआ होँगा थ्रीफिप्टी समान तो वी आरेडी फॉर देट को दिक्कत ने लेकिन ऐसा कोई कंड़क्त लोग अभी क्या मान आगे कुछ नहीं आगे अगे अगर आफिर होते है इसकी निश्पक जाच होनी चाहिए जो भी सई कल्प्रिट है उसके उपर में अभारे वरिष्ट लोग ने जो पुलिस वाला था उसके उपर में इन लोग ने ट्रांसफर के लिए निरदेश दिये है इसके लिए हम डिबी और पीडीजे को भी रिप्रेजेंटेशन देने वाले सुनने मैं कि उनका ट्रांसफर कर दिया गया इस पर हामी भरी गई है नहीं हाँ बोले है उन्होंने कि उसको इस जो एक्यूज़ एग जो पुलिस वाले एक्यूज जो चालन बनातेर समय जिनों ने गिराया घटना के समय उनकी खुदकी गाड़ी रोंगसैड में डबल लेन में खड़ी भीते टो एगर उनकी नजर में वो रोंगसैड है और वो कानून का उलंगन है तो यह बात उनकी उपर भी लागू होती है और यह बात के लिए क्या उनकी वरिष्ट ने उनकी उपर कोई पर आप यह देखिए कि इस पे से जब हम वकिल रहे के जब गलत हुआ है हम लोगो सब प्रोटेस कर रहे है एक जब साधा इंसान जब पुली स्टेशन में जादा हुआ तो उसके साथ में कितने हाल होते होंगे आज हम इनको कहे कहे के ठक गया है कि सर गलत है फायर लीजिए आपकी आप अभी देख रहे होंगे आपकी कितना डिले कर रहे है फिर डिले इन रिजन उन्होंने लिखना चाहिए अभी जब वो गए तो उन्होंने स्टेशन डारी एंट्री की कि यह सब बाते एक एक रहेगी पर देखिए कि हम वकिल रहे के इतना सफर कर रहे है पर जब कोई सीधा जो इनसान है एक साधा नागरी के जिसे हम कहते है तो जब वो पुलिशेशन जाता है जब उनको प्रदार ना होती है तो आज सही मायने में हमारे द्वारा आज पुलिशेशन में आके कही ना कहीं य परगर जो यह मीत्र परिवार है और हम सब लोग जो लोग होते हैं उनकी साथ देने के लिए हैं पर आज जो सब अत्याजार हो रहा है यह आपको दखल लेनी पड़ीगी इस निवच के मात हम से जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारे पीछे समस्त यहां पे सेशन कोड नागपूर के वकील यहां पे आय हुए हैं क्योंकि अभी जो हादसे हुए हैं उस हादसे को लेकर के यहां पे एफायार दर्ज करने आय हुए हैं लेकिन इनका ऐसा कहना आरोप है कि ब्लैक मेल किया जा बढ़ता होगा इससे एक अंदाज यह लगाया जा सकता है इससे अधिक जयनकारी हम इस मामले में हमेशा आप तक आप लेकर आते रहेंगे आप देखते रहें इन्वी से न्यूज वीडियो जनरलिस्ट अखिलेश भारतवाज के साथ मैं वील सिंग कैमेरा परसन